इतनी भीषण गर्मी में जितना भी ठंडी चीज़ें खाओ पियो कम ही लगती है। अब वो चाहे आइसक्रीम हो, जूस हो, कोल्ड ड्रिंक हो, कुछ भी हो। तो खाना पीना तो बड़ा अच्छा लगता है, लेकिन बनाने में बड़ी आलस आती है। सबको लगता है ना बहुत टाइम लगेगा, कैसे बनाएं, और ख़ास तौर पे तरबूज का जूस, जिसका शरबत बनाने में ना बहुत ही आलस आता है। और आलस इसलिए आती है ना कि अभी कौन मिक्सर गंदा करे, उसको धोना पड़ेगा, जूसर है तो उसको भी धोना पड़ेगा, कौन बनाए ऐसे करे। और सबसे ज़्यादा तो तरबूज का बीज निकालने में, तो बिना बीज निकाले बनाओ तो कड़वा लगेगा और बीज निकालने में इतना टाइम लगता है जिसके लिए बनाने का मन नहीं करता है। तो इन्हीं सब चीज़ों का आज बहुत ही बढ़िया सोल्यूशन और एकदम अच्छा सा ट्रिक मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आप बिना मिक्सर के और बिना किसी जूसर के इतना बढ़िया जूस बना सकते हो। सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ चाहिए हमें, उसी से हम ये इतना बढ़िया जूस बनाएंगे। और वो ऐसी चीज़ है ना, वो हर घर में होती है, किसी के यहाँ ऐसा नहीं है जिसके यहाँ नहीं होगी। आप देखोगे ना तो आप यकीन नहीं मानोगे कि अरे इससे इतना बड़ा काम हो सकता था, मुझे तो पता ही नहीं था।
Hello friends, welcome back to my channel cooking with Rekha.
जी हाँ, देखिए ये छन्नी, आटा छानने वाली छन्नी है ना, इससे हम आज जूस बनाएंगे। और वो भी मैं दो तरीका बताऊंगी आपको इससे जूस निकालने का। तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने ले लिया है एक तरबूज, इसको धो लिया था और धोने के बाद अभी चलिए इसको चाकू से काटते हैं। मार्केट में डिफरेंट डिफरेंट टाइप का तरबूज मिलता है, कुछ बड़ा कुछ छोटा, कोई एकदम ग्रीन होता है तो कोई चितकबरा होता है। तो तरबूज हमें वही चाहिए जो एकदम लाल हो और मीठा होना चाहिए। तो मैं आधा ही तरबूज का यूज करूंगी, आधा मैं रख दूंगी साइड में, आधा को ही हम कट करेंगे। तरबूज काटने का भी एक अपना तरीका होता है। अगर आप तरबूज को पलट के इस तरीके से काटते हो ना, तो ना ज़्यादा गंदगी फैलेगी और ना ही इधर उधर जूस गिरेगा। और यही आप सीधा करके और हाथ में ऐसे पकड़ के काटते हो ना, तो इससे जूस बाहर गिरेगा और गंदगी भी ज़्यादा होती है। तो ये ट्रिक आप ज़रूर याद रखना, तरबूज काटते हो तो इस तरीके से काटो। देखिए कितनी आसानी से और बढ़िया से कट गया है। तभी इसके पीसेस और कर लेते हैं, छोटे-छोटे पीसेस कर लेते हैं। तरबूज की अपनी एक मिठास होती है। आप अगर हेल्दी और बढ़िया जूस बना रहे हो ना, तो उसमें चीनी या गुड़ या कुछ डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आजकल जूस बनाते टाइम बहुत लोग बहुत सारी चीनी डाल देते हैं, तो चीनी बिल्कुल नहीं डालना चाहिए। अभी कटिंग हो चुकी है इस तरबूज की और अब लेना है एक बड़ा बर्तन, कोई सा भी बड़ा बर्तन आप ले सकते हो। और अब लेनी है ये हमारी छन्नी, जो हर किचन में मिलती है। तो चलिए अभी छन्नी का यूज़ करके मैं आपको दो तरीके से जूस बनाना बताऊंगी। तब ये छन्नी को ये बर्तन के ऊपर रख देना है। छन्नी अगर स्टील वाली हो ना तो बहुत ही जल्दी आपका जूस बन जाएगा। तभी लेना है तरबूज को और इसके इस साइड में जो रेड कलर है ना, उस साइड में इसको छन्नी के ऊपर रख के ऐसे इस तरीके से, जैसे कद्दूकस करते हैं ना, उसी तरीके से इसको करना है। एकदम हल्के हाथ से, ज़्यादा तेज से नहीं करना है। और तरबूज में वैसे इतना पानी भरा होता है ना, एकदम सॉफ्ट होता है, तो बहुत ज़्यादा इसको दबाने की ज़रूरत नहीं है। देखिए इस तरीके से इसको घिसते जाना है।
बहुत ही आसान ट्रिक है। अभी बड़ा पीस लग रहा है, इसको थोड़ा सा बीच से कट कर लेते हैं। अभी छोटे छोटे पीसेस करके इसको करेंगे तो ज़्यादा जल्दी से होगा। तो देखा ना आप कितनी आसानी से कितना बढ़िया जूस निकलते जा रहा है और एक भी बीज उसमें नहीं जाएगा। आप ध्यान देना अभी कि छोटा बड़ा कोई सा भी बीज है ना, एक भी अंदर नहीं जाएगा। देखिए सारे बीज इसी में ऊपर ही रह गए ना। तो इस तरीके से आप छोटे छोटे पीसेस कर लो और करके इसको सेकेंडों में ही जूस निकलते जा रहा है, मिनट की ज़रूरत नहीं पड़ रही है। देखिए इस तरीके से थोड़ा छोटा छोटा कर लेना तो छन्नी में अच्छी तरीके से ये घिसने में टाइम नहीं लगेगा। देखिए इस तरीके से एकदम हल्के हाथ से करना है, बहुत ज़्यादा दबाना नहीं है, नहीं तो छन्नी टूट जाएगी, फिर आप बोलोगे छन्नी हमारी टूट गई। बहुत ही आसानी से देखिए निकलते जा रहा है जूस। तो है ना कमाल का ट्रिक एकदम, ना मिक्सी की ज़रूरत ना जूसर की ज़रूरत, कुछ भी चीज़ों की ज़रूरत नहीं है। और गंदा भी होगा तो सिर्फ ये एक हमारा छन्नी आटा छानने वाली, देखिए जूस निकलते जा रहा है एकदम साफ सुथरा, कोई अलग से भी छानने की ज़रूरत नहीं है हमें। तो ये तो रहा पहला ट्रिक। अब आइए मैं आपको दूसरा ट्रिक बताती हूँ। तो ये जो रेड वाला साइड है ना, उस साइड का इस तरीके से ऐसे इसको निकाल लेना है। ये उससे भी जल्दी जूस बनेगा, जो पहले हमने निकाला ना उससे भी अच्छा जूस और उससे भी जल्दी निकलेगा। तभी देखिए इसको इस तरीके से आप घिसेंगे ना, देखिए इस तरीके से, उससे जल्दी ये निकलेगा। उसमें क्या थोड़ा सा टाइम लग रहा था, इसको थोड़ा सा ऐसे दबा देंगे ना तो और भी बढ़िया आसानी से जूस निकलते जाएगा। तो आप दोनों में से कोई सा भी ट्रिक आप यूज़ कर सकते हो ये जूस बनाने के लिए, जो भी आपको ज़्यादा सुविधा लगे। अच्छा, चैनल पर जो नए हैं, जो पहली बार आ रहे हो, सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना मेरी आने वाली नई वीडियो के लिए। तो देखिए इतना सारा कचरा निकला हुआ है, ये ये बीज है, ऊपर के जो बड़े छोटे बीज हैं उसको निकाल लेना है। देखिए इस तरीके से इसको साफ कर लेना है। आप चाहो तो इसको थोड़ा सा दबा दोगे तो और भी निकलेगा ये जूस, और नहीं तो फिर नहीं यूज़ करना है तो इसको हटा देंगे। तो देखिए कितना सारा जूस निकल गया है। आधा तरबूज का मैं यूज़ करूँगी, आधा मुझे नहीं यूज़ करना है इसलिए उसको रख देना है। और अभी चलिए मैं आपको जूस बना के दिखाती हूँ ग्लास में किस तरीके से हम इसको सर्व करेंगे। जिसके लिए मैंने ले लिया है चिया सीड, एक चम्मच चिया सीड डाल दिया है और थोड़ा सा इसमें पानी डाल देंगे। चिया सीड बहुत ही जल्दी फूल जाता है, मुश्किल से एक मिनट भी नहीं लगता है। पानी डाल के थोड़ा सा इसको चम्मच से चला देना है। और अब मैं इसमें डालूंगी मिंट लीव, पुदीने का पत्ता, फ्रेश पुदीने का पत्ता हो ना आपके पास तो उसको थोड़ा सा दो चार पत्तियां ऐसे तोड़ लेनी है। और इसे भी हमें पीसना नहीं है, इसे भी हमें तोड़ के ही डालना है जूस में। तभी चार पांच पत्तियां हो गई हैं, ज़्यादा हमें नहीं चाहिए। और धो लिया है मैंने उसको, धो के रख देंगे। और देखिए चिया सीड कितनी जल्दी फूल गया ना, एक मिनट भी नहीं लगता इसको फूलने में, बहुत ही जल्दी फूल जाती है। तो पत्ती धो के मैं इसको थोड़ा सा ऐसे तोड़ लेना है हाथ से, तोड़ के डालने से फ्लेवर अच्छा आता है, ऐसे खड़ी पत्तियां नहीं डालनी चाहिए। और अब मैं डालूंगी इसमें नमक, आधा चम्मच के करीब नमक डाल देना है। ये मैंने डाला काला नमक और बिल्कुल थोड़ा सा चाट मसाला मैंने डाला है। इसकी जगह आप नींबू का जूस भी डाल सकते हो। और ये मैंने डाला है दो चार आइस क्यूब। इससे क्या जूस ठंडा भी हो जाएगा और देखने में भी अच्छा लगेगा।
और अब मैं इसमें डाल दूँगी जूस जो हमने निकाल के रखा हुआ था, वो डाल देना है। और जूस डालने के बाद में इसे चम्मच से अच्छे तरीके से मिला लेना है ताकि सारे फ्लेवर मिक्स हो जाएँ। और ज़्यादातर तो चिया सीड जो जमा होगा ना, वो अच्छे तरीके से पूरा घुल मिल जाएगा। देखिए, चिया सीड पेट के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, तो इसलिए मैंने इसमें डाला हुआ है। आपके पास है तो डालो, नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हो। खासतौर पे गर्मियों में चिया सीड ना बहुत ही फ़ायदा करता है पेट के लिए। तो ये मैंने थोड़ा सा तरबूज के छोटे छोटे पीसेस कट कर लिए थे, उसको डाल देना है। ये भी एक जूस पीते टाइम ना बहुत ही अच्छा लगता है, इसका फ्लेवर अगर मुंह में जाता है तो ये भी थोड़ा सा डाल देना चाहिए, देखने में भी अच्छा लगेगा और जूस पीने में भी अच्छा लगेगा। तो अभी तैयार हो गया हमारा तरबूज का जूस, बिना किसी मेहनत के, बिना किसी जूसर के, बिना किसी मिक्सर के और बिल्कुल ही आसान तरीके से, और ना ही ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत हमें पड़ी है। तो है ना एकदम कमाल का ट्रिक। तो अभी आप ये ट्रिक अपना के आराम से पूरी गर्मी अच्छा खासा तरबूज का जूस बना के पी सकते हो। तो एंजॉय करें ये वाला जूस बना के और कमेंट में ज़रूर बताएं कि कैसा लगा ये ट्रिक आपको और कैसा लगा जूस। मैंने आधे तरबूज से दो ग्लास जूस बनाया हुआ है, तो आप अपने हिसाब से जितना आपको बनाना है उस हिसाब से बना के आप पी सकते हो। और हाँ, एक चीज़ का ध्यान रखना कि तरबूज का जूस है जैसे ही आप बनाते हो ना तुरंत उसको पी जाना है, इसको स्टोर करके नहीं रखना होता है। जूस कोई सा भी हो, फ्रेश पियो तो ज़्यादा फ़ायदा करता है और बाकी स्टोर करके तो उतना मुझे नहीं लगता है कि बढ़िया होता है। बाकी आपकी मर्ज़ी जिस हिसाब से आपको पीना है। वीडियो को ज़रूर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, हो सकता है किसी को ये ट्रिक पसंद आ जाए या उसे नहीं पता हो तो इस तरीके से इस भयंकर गर्मी में ठंडा ठंडा आसानी से watermelon juice बना के पी सके। तो ख्याल रखिए सबका गर्मी में और गर्मी से बच के रहिए और जूस बना के पीते रहिए। तो फिर मिलते हैं मेरे आने वाली कोई नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।